दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि मैं आपके लिए रोज नई-नई वीडियो लेके आता रहता हूं तो चलिए वीडियो शुरू करते दोस्तों अंडे को सहत बनाने और प्रोटीन का सबसे अच्छा श्रोध माना जाता है लेकिन कि आप जानते हैं मुंगफली में अंडे के मुकाबले कई गुना अधिक प्रोटीन और अन्य पोशक तत्व पाये जाते हैं साथ ही मुंगफली हमारे खराब केलेस्ट्रोल को अच्छे केलेस्ट्रोल में बदलती है मुंगफली वनस्पती प्रोटीन का स्त्रोध है मुंगफली में मान्स की तुलना में 2.3 गुना और अंडे की तुलना में 2.5 गुना और फलो की तुलना में 7 गुना अधिक प्रोट दोस्तों, 100 ग्राम कच्ची मुंगफली खाना एक लिटर दूद पिने के बराबर होता है। दूद के प्रोटीन से मिलता जूलता है। सिर्फ मुंगफली, दूद, गी और बादाम की कमी को पूरा कर देती है। मुंगफली खाने से शरीर गर्म रहता है और फेफड़ को बल मिलता है। कोई दिल का रोगी है तो उनके लिए मुंगफली का सेवन बहुत फाइदमन रहेगा। मुंगफली खाने वाले व्यक्ति को दिल से जुड़े रोग होने का खत्रा बहुत कम होता है। साथी मुंगफली के नियमित सेवन से खून की कमी दूर होती है। दोस्तों मुंगफली बढ़ती उम्र के लक्षणों को रोकने में भी मददगार है। इसमें मुझूद एंटी उक्सिडेंट बढ़ती उम्र के लक्षणों जैसे बारिक रेखाएं और जुज्यों को बनने से रोकते हैं। दोस्तों मुंगफली का प्रतिन सेवन करने से आपकी हड्या मजबूत होती है। इसके साथ ही मुंगफली एंटी एंग्नि की तरफ काम करती है जो बढ़ती उम्र को रोकती है। इसलिए दोस्तों अगर आप शाकाहरी बनने का सोच रहे हैं तो आप बिलकुल सही सोच रहे हैं क्योंकि शाकाहरी लोग मांसाहरी लोगों की तुलना ज़्यादा समय तक जीते हैं इसलिए दोस्तों जीव हत्या से बच्चें शाकाहरी बनने